आगे बढ़ते हैं और मंध्य प्रदेश से शरद जी ने हमें संपर्ख किया और इंका सवाल आया है येस बैंक पर पच्पन हजार शेर्ज हैं के पास और और 16 रुपे 95 पैसे परिंगी खरीद है इन फाक्ट यह हमारे साथ फोलाइं पर भी जुड़े हैं शरद जी आवाज दा रही आपको ये इस बैंक काफी जादा क्वांटिटी आपने ले लिए नजरीया क्या है आपका वह पहरे ले लिए थे मैडम जो है न 116 रुपे से लेन आरे अनलिस्ट उस वक्त निकलने की भी राय दे रहे थे क्योंकि माना जाए था येस बैंक में तेजी काफी आ चुकी थी तो बने रहना ठीक नहीं था बहराल क्वांटिटी आपने काफी ज्यादा ले लिए इस पर जिससे नुकसान इस वक्त जहिलना पढ़ रहा है आपक 1695 पर इन्होंने लिया हुआ भी थोड़ा नीचे आ गया है स्टॉकिंग की खरदारी से बट क्या करें अगे के लिए आउटलू किया बन रहा है आपका येस बैंक पर तो ये सबसे बहुत अच्छा बैंक नहीं है क्योंकि इनके रेशियूस अभी भी उतने अच्छे नहीं हुए है और वैलुएशन के लिहास से करेक्ट तो हो गया है लेकिन अभी मुझे लगता नहीं कि जो बैंक में जो कॉम्पेटिशन है उससे येस बैंक लड़ पाएग और ये इस बैंक की बात करें तो इनके काफी सारे शेर जो लॉपिन में थे वो भी खुल रहे हैं तो बाजार को ऐसी भी आशंका है कि वो शायद थोड़ा उसमें भी सेलिंग आ सकती है मुझे लगता है इन्होंने 55,000 शेर तो जरूर लिए है अगर वैल्ली वाइस देखा जाए तो करीबन 7-8 लाख रुपे के शेर बनते हैं और अगर ये यहाँ पर बुक करना चाहें तो बैंकिंग स्पेस में ही बड़े विकल देख सकते हैं जैसे कि जो प्राइविट सेक् कि आस पास किसके भाव आगे हैं